दिल्ली में द्वारका कोर्ट जजेस और द्वारका कोर्ट बार एसोसिएशन के बीच एक दिवसीय मैच का आयोजन किया गया। इस मैच में द्वारका कोर्ट जजेस XI ने द्वारका कोर्ट बार एसोसिएशन को सत्तानवे रन से हराया। द्वारका कोर्ट जजेस ने पहले बल्लेबाजी करते हुए पांच विकेट पर दो सौ इक्कीस रन बनाए। जज सुशील अनुज त्यागी ने सबसे ज्यादा पचानवे रन बनाए। वहीं द्वारका कोर्ट बार एसोसिएशन XI ने कुल एक सौ तेईस रन बनाए। बार ने बीस ओवर में एक सौ तेईस रन बनाए, बनाने में छह विकेट गंवा दिए। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज नरोत्तम कौशल ने बेंच और बार के बीच होने वाले मैच को लेकर खुशी जाहिर की और कहा कि ऐसे मैच होते रहने चाहिए। साथ ही द्वारका कोर्ट के प्रिंसिपल जज अजय गोयल ने खिलाड़ियों का आभार व्यक्त करते हुए उनको धन्यवाद दिया। द्वारका बार एसोसिएशन के अध्यक्ष वाईपी सिंह ने बताया कि बार मैच को लेकर काफी उत्साह रहा।
आज द्वारका के बाल भवन स्कूल में डीजे 11 और डीजी, डीजीसीए 11 के बीच मैच हो रहा है, जिसमें हम बात करेंगे यहाँ के प्रबंधक और जजेस और जो खिलाड़ी हैं उनसे।
ये मैच जजेस बार और बेंच के बीच में हो रहा है। बार जो बेंच का एक बहुत अहम हिस्सा होता है, हम हर रोज़ दिन में जब काम करते हैं हमारा काम इकट्ठे ही होता है। हम हर कोर्ट में ना बार के बिना काम चलता है ना बेंच के बिना काम चलता है। तो वहाँ हम एक बहुत ही औपचारिक एटमॉस्फेयर में मिलते हैं और औपचारिक एटमॉस्फेयर में हम आपस में इंटरेक्ट करते हैं। तो ये एक ऐसे मौके होते हैं जहाँ हम अनौपचारिक तौर पे मिल रहे हैं, अनौपचारिक तौर पे हम इंटरेक्ट कर रहे हैं। और कभी भी गेम का कोई पर्पज़ यहाँ पर जीतने का और हारने का नहीं है। जीत दोनों टीम की है। जीत इसलिए है कि हमारी आपस में अनौपचारिकता बढ़ रही है, हमारी आपस में बॉन्होमी बॉन्डिंग वो बढ़ रही है। तो गेम का पर्पज़ कहीं जीतना और कहीं हारना बिल्कुल भी नहीं है। ना हम खिलाड़ी हैं ना ये खिलाड़ी हैं, हमारा सबका काम कुछ और है। पर आज ऐसे मौके पर मिलकर सभी का आपस में अपनापन बढ़ता है और अनौपचारिकता बढ़ती है। The purpose of the game is only to bring harmony and bonhomie between the bar and the bench.
Dwarka bar association के अध्यक्ष वाईपी सिंह से बात की हमारे सहयोगी विवेक कुमार सिंह चंदेल ने।
द्वारका कोर्ट 11 और द्वारका कोर्ट बार एसोसिएशन 11 के बीच मैच हो रहा है, उसमें द्वारका कोर्ट बार के जो प्रेसिडेंट हैं वाईपी सिंह हमारे साथ हैं। इस मामले में हम बात करेंगे कि आखिर वो कैसे इस मैच को देखते हैं।
इसमें चंदेल साहब, जो बार और बेंच के बीच में कॉर्डियल रिलेशन रहने चाहिए और जस्टिस डिलीवरी सिस्टम में उसका बहुत बड़ा पार्ट है। तो एक काम करते करते बीच में हमारा जो ना थोड़ा सा जो ना माइंड फ्रेश होना चाहिए और जो ना भाई स्ट्रेस है वो भी रिलीज होनी चाहिए।
रिलीज होना चाहिए।
तो इस वजह से कि तालमेल भी बना रहे और भाई वकील भी और जजेस भी स्ट्रेस फ्री हों। हमने लगातार जो ना अभी पिछले कोविड के समय से मार्च से लगातार हम काम करते रहे मेंबरों के लिए, वेलफेयर के। हमने इसी बीच में अप्रूव कराया है। एक तो सीटों के लिए जो ओल्ड चैम्बर ब्लॉक है ना, उसमें तकरीबन चार हॉल डेढ़ सौ के करीब सीटें जो ना बनेंगी वकीलों के बैठने के लिए। साथ में बराबर में हमारा प्लॉट है, उस प्लॉट के काफ़ी समय से वो पड़ा था, उसका नक्शा पास कराया और उस नक्शे में जो नए वकील हैं, जो हमारे फ्रेशर्स हैं, वो आते हैं, उनके पास सीट और चैम्बर कुछ नहीं होता, तो तकरीबन साढ़े तेरह सौ सीटें उनके लिए चार फ्लोर और पाँच फ्लोर चैम्बर्स, पाँच सौ के करीब चैम्बर्स के लिए वो हमने जो ना अप्रूव कराया है। और साथ में ही जो द्वारका कोर्ट में तैंतीस कोर्ट रूम्स नए नए बनने के लिए भी अप्रूवल हुआ है। तो द्वारका कोर्ट में जुरिस्डिक्शन की थोड़ा कमी है, उसके लिए भी हमने काफ़ी प्रयास किया है कि जो एरिया है ना आसपास का, जैसे सागरपुर है, दिल्ली कैंट है, आईजीआई है, हरिनगर है, नारायणा है, रनोला है, तिलक नगर है, इन सबको हम लेके आए। करस्पॉन्डेंस हमारी चल रही है एडमिन साइड में। अब इनको सबको जो ना हम यहाँ क्षेत्र जो हमारा आसपास का है, इसको द्वारका कोर्ट के जुरिस्डिक्शन में ही लेके आएंगे।
बार अपनी तरफ से जो वकील हैं उनके लिए भी पूरी मेहनत कर रही है और उनकी सभी ज़रूरतों का ख्याल रख रही है। और यहाँ मैच हो रहा है, ये इंटरटेनमेंट के लिए है और एक दूसरे के इंटरटेनमेंट के साथ जो काम की क्वालिटी है वो भी बढ़ेगी। इससे ये ज़रूरी है कि ऐसे मैच होते रहने चाहिए। कैमरामैन सुमन के साथ विवेक कुमार सिंह चंदेल, एपीएन दिल्ली।